Hello guys, welcome back to my channel. मैं आज आपके लिए chole bhature ki recipe लेके आई हूँ। इस trick के साथ आप chole bhature बनाएं, आपके chole bhature एकदम परफेक्ट बनेंगे। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। यहाँ पे मैं मैदा ले रही हूँ। पहले हम भटूरे का आटा लगा रहे हैं। यहाँ पे मैंने मैदा लिया है, ये मैंने एक पूरा पैकेट आधे ग्राम का, पाँच सौ ग्राम का लिया है। उसके बाद मैंने ढाई सौ ग्राम अलग लिया है। ये साढ़े सात सौ ग्राम मैदा होगा। उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा नमक डाल दूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग, थोड़ा सा बेकिंग पाउडर, थोड़ा सा बेकिंग सोडा, उसके बाद एक चम्मच चीनी डाल दूँगी मैं, और इसमें एक स्पून मैं ऑयल डाल दूँगी। आप चाहें तो थोड़ा सा और ज़्यादा ऑयल डाल सकते हो अगर आपको क्रिस्पी भटूरे पसंद है। ये मैंने लस्सी ली है, आप यहाँ पे दही से भी डो लगा सकते हैं। अगर आपको इंस्टेंट भटूरे चाहिए तो आप इसमें इनो का पैकेट डाल सकते हैं बेकिंग सोडा बेकिंग पाउडर की जगह पे। और ये मैंने डो लगा लिया है, उसको मैं ऑयल लगा के रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। ये मैंने बहुत देर पहले लगाया था, इसको मैंने चार घंटे रेस्ट दिया था, तब ये जाके अच्छे से फर्मेंट हुआ था। इसके बाद मैंने यहाँ पे छोले बना रहे तो मैंने यहाँ पे छोले रात भर सोक करने के लिए रख दिए थे। उसके बाद मैं यहाँ पे इसको कुकर में डाल रही हूँ, मैंने वॉश कर लिए थे। अब इसके अंदर मैं पानी ऐड करूँगी और उसके बाद मैं इसमें कुछ इंग्रेडिएंट ऐड करूँगी जिससे हमारे छोले एकदम का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। यहाँ पे मैं नमक डाल रही हूँ, थोड़ा डाल रही हूँ, बाद में हम और डालेंगे। ये थोड़ा सा सोडा डालूँ जिससे छोले हमारे काफ़ी सॉफ्ट हो जाएँ। ये मैंने खड़े मसाले लिए हैं, ये मैंने दालचीनी लिया है, लौंग लिया है, इलायची लिया है, काली मिर्च लिया है। और ये मैं इसमें डाल के इसमें चार से पाँच सीटियाँ लगा लेंगे और इसको कुक कर लेंगे। इसके बाद ऑयल, जीरा, तेज़पत्ता, हींग, उसके बाद मैंने यहाँ पे चार बड़े प्याज लिए, वो भी इसमें ऐड कर दूँगी और इसको अच्छे से भून लेंगे। इसका ख़ास trick यही है, इसमें एक ख़ास मसाला डाला जाता है, मैं आपको वो मसाला भी बताऊंगी। और इसको अच्छे से भूना जाता है, बहुत अच्छे से, धीरे धीरे कम से कम इसे दस मिनट तक भूनेंगे, जब जाके हमारा ये छोले का जो मसाला है का टेस्ट इतना बाहर जैसे मार्केट जैसा टेस्ट आएगा इसका। ये मैंने यहाँ पे पांच टमाटर लिए हैं, उसके बाद मैंने चार हरी मिर्ची ली थी, उसके बाद नमक लिया है और इसमें मैंने थोड़ा सा अदरक भी डाला था ग्रेट करते हुए। उसके बाद मैंने नमक डाल दिया, धनिया पाउडर डाल दिया, थोड़ा सा गरम मसाला, एक स्पून ये डाला है मैंने गरम मसाला। उसके बाद थोड़ा सा Kashmiri red chilli powder mix कर लिया। उसके बाद यही है ख़ास मसाला, इसमें मैंने अनारदाना डाला है। उसके बाद मैं इसमें छोले मसाला डाल दूँगी और इसको भी हम चला के अच्छे से भुनने देंगे और इसको मैं कवर कर देती हूँ और इसको अच्छे से भुनने देंगे। और यही इसकी खास trick है, इसको जितना अच्छे से भूनेंगे ये उतना ही अच्छा इसकी खुशबू आएगी और हमारे छोले की टेस्ट भी बहुत अच्छे से इन्हेंस होगा। ये देखिए मैंने इनको थोड़ा सा मैश कर लिया था, क्योंकि जो हम मार्केट में chole bhature खाते हैं वो थोड़े से मैशी मैशी होते हैं और ब्लैक कलर के होते हैं, इसलिए मैं इसमें थोड़ा बाद में ही काले इसमें ये चाय पत्ती वाला पानी ऐड कर दिया मैंने इसमें, जिससे हमारे छोले काले काले बन जाए जैसे बाहर मार्केट में अवेलेबल होते हैं। अब मैं इसको कवर करके थोड़ा हरा धनिया भी डाल देती हूँ और फिर इसको कवर करके पकने देंगे। फिर इसको ऊपर से हम तड़का लगाएंगे। ऐसे कवर कर देती हूँ मैं।
उसके बाद ये देखिए रेडी हो गया है। अभी मैं इसके गैस को ऑफ़ कर देती हूँ। अब इसके बाद तड़का लगा लेते हैं। ये यहाँ पे मैं घी ले रही हूँ टू स्पून। उसके बाद यहाँ पे मैंने तड़के के लिए ला, लाल मिर्ची ली है कश्मीरी वाली, जिंजर लिया है, हींग लिया है और दो हरी मिर्ची ली है। आप चाहे तो इसमें गार्लिक भी डाल सकते हैं अगर आप गार्लिक खाते हैं तो। ये इसका तड़का लगा लेंगे। हमने मैंने गार्लिक नहीं डाला क्योंकि हम लोग गार्लिक नहीं खाते हैं। उसके बाद इसमें मैंने तड़का लगा दिया। देखिए छोले कितने सुंदर लग रहे हैं। इसमें मिक्स कर देंगे और ये छोले हमारे बिल्कुल रेडी हो गए बन के। अब हम भटूरे बनाएँगे। ये देखिए फर्मेंट होके बिल्कुल रेडी हो गया हमारा आटा। उसके बाद मैं इसको अच्छे से सेट कर लेती हूँ और इसके बाद हम इसकी पेड़े बनाएँगे। ऑयल मैंने गरम करने के लिए रख दिया था भटूरों के लिए। और इसकी लोइयाँ तोड़ने की खास trick ये है, इसको हम इस तरह से तोड़ेंगे, इस तरह से, और इसमें ब्रेक नहीं होना चाहिए। और ऐसे निकाल के मैंने रख लिए हैं। अभी मैं इसमें ऑयल लगा के अच्छे से और साइड साइड्स में ज़्यादा बेल लेंगे, जिससे हमारा ये भटूरा अच्छे से फूले, बीच में से पतला रहेगा तो हमारा भटूरा अच्छा नहीं बनेगा, फूलेगा नहीं। मैं साइड साइड में से ज़्यादा अच्छे से बेलूँगी। इसको जितना फैलाएँगे उठाते ही तुरंत श्रिंक हो जाएगा। अब इसको फ्राई कर लेते हैं। ये देखो मेरा भटूरा एकदम फूल जाएगा। और ये भटूरा काफ़ी सॉफ्ट बना है, ऐसा नहीं है। अगर कभी कभी हमारा भटूरा घर पे क्रिस्पी क्रिस्पी सा ज़्यादा बन जाता है। ये देखिए मैं आपको लास्ट में इसकी जाली भी दिखाऊंगी। ये मैं प्लेट लगा देती हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरी ये recipe कैसी लगी। देखिए मैं इसकी जाली दिखाती हूँ, एकदम मस्त गर्मा गर्म chole bhature देख के आपको मुंह में पानी आ जाए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए। छोले भी एकदम परफेक्ट बने हैं और इसका टेस्ट भी बिल्कुल बाज़ार जैसा ही है, क्योंकि इसमें मैंने पिंडी छोले का इस्तेमाल किया है, जो बाज़ार वाले छोले होते हैं वैसे ही। ये देखिए एकदम परफेक्ट बने हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा। Thank you for watching, bye bye.